दिवाली के बाद कार्तिक शुक्ल द्वित्या को भाई दूज का त्योहर मनाया जाता है इसे यम द्वित्या भी कहते हैं इस दिन भेने अपने भाई को तिलक करती है और उनकी लंबी उमर की कामना करती है इस साल गिपर वच्छे नवंबर को मनाया जा रहा है मानिता है जो भाई इस दिन भेन के घर जाकर तिलक करवाते हैं उसकी अकाल मृत्यू नहीं होती इस दिन भेने अपने भाई को तिलक लगा कर उनकी लंबी उमर के कामना करती है जबकि राहुकाल में भाई को तिलक करने से बचना चाहिए भाई दूज की द्वित्याति थी पांच नवं इस दिन भाईयों को तिलक लगाने का शुमुरत दोपहर एक बच कर दस मिनट से लेकर तीन बच कर एकिस मिनट तक रहेगा यानि तिलक करने का शुमुरत दो घंटे ग्यारा मिनट का है भाई दूज पर भाई की आर्थी उतारते वक्त बहन की थाली में सिंदूर, फूल, चावल की दाने, सुपारी, पान कपत्ता, चांदी का सिक्का, नादियल, भूलमाला, मिठाई, कलावा और केला जरूर होना चाहिए इन सभी चीजों की बिना भाई दूज का त्योहर अधूर माला चाता है ब्योरी रिपोर्ट, HDD टाइम्स